नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का Rpsc exams YouTube channel पर। साथियों, आज का जो अपना टॉपिक है वो है उपलब्धि परीक्षण। यूनिट नंबर पाँच में ये अपना टॉपिक है साइकोलॉजी के लिए। और उपलब्धि परीक्षण बहुत ही सिंपल सा टॉपिक, बिल्कुल आराम से अपन इसको कर सकते हैं, किसी प्रकार की दिक्कत इसमें नहीं आएगी। इसमें क्या है कि देखिए, उपलब्धि परीक्षण का मतलब है उपलब्धि की जांच करना। और अगर अपन शिक्षा से संबंधित बात करें तो किसकी उपलब्धि जांचते हैं अपन? बच्चों की। लेकिन यहाँ पे शिक्षक अपनी उपलब्धि को भी जांच सकता है। तो वही होता है उपलब्धि परीक्षण, यानी बच्चे या शिक्षक की उपलब्धि जानना ही क्या है, उपलब्धि परीक्षण है। कुछ डेफिनेशंस हैं मनोवैज्ञानिकों के अनुसार, वो भी देख लेते हैं। पहली डेफिनेशन है गेरिसन की। इन्होंने क्या कहा कि उपलब्धि परीक्षा बालक की वर्तमान योग्यता या किसी विशिष्ट विषय के क्षेत्र में उसके ज्ञान की सीमा का मूल्यांकन करती है। यानी कि किसी विशेष क्षेत्र में उस व्यक्ति को कितना ज्ञान है, उस ज्ञान की सीमा का मूल्यांकन कौन करता है, उपलब्धि परीक्षण करता है। ये डेफिनेशन है गेरिसन की। ठीक है साथियों, तो ज्ञान की सीमा से गेरिसन को आप कनेक्ट कर सकते हैं कि गेरी का जो सन है उसकी क्या है, उसके ज्ञान की क्या है, सीमा है। इस प्रकार से थोड़ा सा आप याद कर सकते हो इसको। आगे देखिए, इबेल की डेफिनेशन है। इबेल ने कहा कि उपलब्धि परीक्षण वह अभिकल्प है जो विद्यार्थी के द्वारा ग्रहण किए ज्ञान, कुशलता व क्षमता का मापन करता है। ठीक है साथियों, तो ये दो डेफिनेशन उपलब्धि परीक्षण की, आपको इनको थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए। और चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बात करेंगे उपलब्धि परीक्षण या निष्पत्ति परीक्षण की विशेषता। तो साथियों, उपलब्धि परीक्षण को निष्पत्ति परीक्षण के नाम से भी जाना जाता है। ये जो नोट्स आज अपन पढ़ रहे हैं ये Reet 2018 में मैंने तैयार किए थे और इन्हीं को पढ़ करके मैं जो सेलेक्ट हुआ था रीट में, तो वही नोट्स आपको पढ़ा रहा हूँ। उपलब्धि परीक्षण या निष्पत्ति परीक्षण एक ही बात है। इसकी विशेषताएं क्या क्या हैं देखिए, दिए गए ज्ञान व कौशल का मापन करना, यानी कि आपने जो बच्चों को पढ़ाया है वो उन्होंने किस हद तक, किस सीमा तक ग्रहण किया है, ये जांचना उपलब्धि परीक्षण की विशेषता है। आगे ज्ञान व उपलब्धि ज्ञात की जाती है इससे कि बच्चे को कितना ज्ञान प्राप्त हुआ, उसने उस ज्ञान से क्या-क्या उपलब्धि हासिल की, इन सभी चीज़ों के बारे में अपन इससे जान सकते हैं। इसके अलावा तीसरा जो अपना पॉइंट है वो है शिक्षण व अध्ययन की क्षमता की जांच भी इससे होती है। यानी कि शिक्षण व अध्ययन की सफलता कि किस हद तक शिक्षण कार्य जो वो सफल रहा, बच्चे किस हद तक सीखे, है ना, तो इन सभी चीज़ों की जानकारी अपने को उपलब्धि परीक्षण के द्वारा मिल पाती है बड़े ही आराम से। तो ये उपलब्धि परीक्षण की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट अगर अपन बात करें उपलब्धि परीक्षण की उपयोगिता क्या-क्या है, तो देखिए श्रेणी विभाजन व वर्गीकरण में ये सहायक है। वर्गीकरण में कैसे, भाई बच्चों के अलग-अलग सेक्शन बना सकते हैं अपन, आप उपलब्धि परीक्षण को एक प्रकार से किस प्रकार मान सकते हैं कि जैसे टीचर क्लास टेस्ट लेता है वो क्या है, उपलब्धि परीक्षण ही है वो। तो इससे आप ज़्यादा आराम से इसको समझ पाएंगे। तो जाहिर सी बात है, एक टेस्ट के आधार पर अपन डिसीजन ले सकते हैं कि ये बच्चे कमज़ोर हैं, ये इंटेलिजेंट हैं, इसके बाद अपन श्रेणी विभाजन उनका कर सकते हैं। फिर है व्यक्तिगत शिक्षण व प्रेरणा प्रदान करने में भी सहायक हैं, शैक्षिक निर्देश प्रदान करने में भी सहायक हैं या सहायता जो है निर्देशन प्राप्त करने में भी सहायक हैं। फिर है निदानात्मक व उपचारात्मक शिक्षण में भी सहायक हैं। जाहिर सी बात है, अपन जब उपलब्धि परीक्षण लेते हैं तो कोई बच्चा कमज़ोर भी होता है तो अपने को ये पता चलता है कि इस बच्चे ने ये प्रश्न किया नहीं, यानी कि ये टॉपिक इसको नहीं आता, यानी कि इस टॉपिक में इसको समस्या है, तो वो तो हो गया निदानात्मक कार्य। फिर उस समस्या को दूर कर दिया जाता है, वो हो जाएगा उपचारात्मक शिक्षण। तो ये दोनों में सहायता करता है उपलब्धि परीक्षण। फिर है अध्यापक के कार्यों का परीक्षण करने में भी सहायक है। अध्यापक ने जो पढ़ाया है वो बच्चों को कितना समझ आया है, ये भी इस परीक्षण से आराम से पता चल सकता है। तो उपलब्धि परीक्षण इतनी सारी चीज़ें जो है वो अपन आराम से कर सकते हैं, ये इसके फ़ायदे हैं। अब कोलेसेनिक नामक एक मनोवैज्ञानिक है जिन्होंने क्या बोला है कि बुद्धिमान अध्यापकों को परीक्षाओं को स्वयं के कार्य का परीक्षण समझना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, एक टीचर को ये समझना चाहिए कि जो टेस्ट हो रहे हैं ये आपका परीक्षण है, ये जो उपलब्धि परीक्षण है ये किसका परीक्षण है, आपका परीक्षण है, बच्चों का नहीं। आपने बच्चों को कितना सिखाया यही डिपेंड करेगा कि बच्चे जो है वो किस प्रकार सिखाया कि बच्चे अच्छे से सीख पाएँ। अगर बच्चा कम लिख रहा है यानी कि आपने अच्छे से नहीं पढ़ाया, तो ये कोलेसेनिक की डेफिनेशन। चलिए आगे देखते हैं कि अच्छे परीक्षण की विशेषताएं क्या हैं। विशेषताओं की बात करें तो वस्तुनिष्ठता, विश्वसनीयता, जो अपन ने मूल्यांकन की विशेषताएं देखी थी वो की वो विशेषताएं आपकी किसकी हैं, उपलब्धि परीक्षण की है। तो इनको बार बार पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है वैसे तो, लेकिन वस्तुनिष्ठता मैंने आपको बता दी है। क्या होता है कि एक निश्चित उत्तर जिसका हो। दूसरी विश्वसनीयता विशेषता होनी चाहिए, वो क्या है कि बार बार परीक्षण करने पर भी अंक समान ही आए, प्रभाव नहीं पड़े अंकों पर। फिर है वैधता। वैधता यानी कि जिन उद्देश्यों के लिए परीक्षण तैयार किया गया है उन उद्देश्यों को वह पूरा करता हो। फिर है विभेदकारिता, विभेदीकरण यानी ऐसे प्रश्न रखें जिससे प्रतिभाशाली, कमजोर व सामान्य बालकों की पहचान हो सके। अब साथियों दस प्रश्नों का एक टेस्ट लिया, सभी बच्चों ने ये वो सारे के सारे प्रश्न सही कर दिए, तो क्या उस परीक्षण में विभेदकारिता या विभेदीकरण का गुण है? बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि दस के दस प्रश्न सभी बच्चों ने कर दिया, यानी कि कोई कुछ अंतर कर ही नहीं पाए अपन। अगर अलग अलग सही करते हैं इसका मतलब वो परीक्षा क्या है, विभेदकारी परीक्षा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। व्यापकता यानी कि पूरे पाठ्यक्रम से प्रश्न हो। फिर है स्पष्टता, भाषा सरल व स्पष्ट होनी चाहिए जिससे बच्चे प्रश्नों को आराम से समझ पाएँ कि इसमें पूछा क्या जा रहा है। फिर है व्यवहारिकता, यानी प्रयोग में किसी भी प्रकार की कठिनाई इनको ना हो, यानी कि ऐसे प्रश्न हो जो दैनिक जीवन से जुड़े हों।
फिर है निश्चित उद्देश्य व रोचकता। भाई टेस्ट किस चीज़ के लिए लिया जा रहा है, परीक्षण किस चीज़ का किया जा रहा है, तो उद्देश्य निश्चित होने चाहिए और परीक्षण थोड़ा रोचक भी हो तो अच्छा रहे। और मितव्ययता यानी कि ज़्यादा खर्चा इसके ऊपर ना हो, मितव्यय ये हो। तो ये सारी की सारी विशेषताएं हैं उपलब्धि परीक्षण की। और मेरे हिसाब से आपको सारी की सारी चीज़ें समझ में भी आ गई हैं। ज़्यादा कुछ भी नहीं है उपलब्धि परीक्षण वाले टॉपिक में, जो मैंने पढ़ा था वो आपको बता दिया है। इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, रटने की आवश्यकता नहीं है। उपलब्धि परीक्षण से संबंधित कोई भी प्रश्न चाहे आपका पढ़ा हुआ है नहीं पढ़ा हुआ आ जाएगा तो आप आराम से कर दोगे, कोई ज़्यादा टफ इसके क्वेश्चन बन ही नहीं सकते। आराम से सिंपल क्वेश्चन बनते हैं और सिंपली उसके उत्तर दिए जा सकते हैं। ठीक है साथियों, उम्मीद है आप सारा टॉपिक समझे होंगे। आपको वीडियो पसंद आया है, मेरी बातें पसंद आई हैं, समझाया हुआ समझ में आया है, तो आपको सब्सक्राइब ज़रूर करना चाहिए चैनल को अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने अन्य साथियों के साथ भी चैनल को शेयर करें, वीडियो को शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके। मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।